हेलो class 12, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे हैं, मस्त हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी क्लास को। भाई आपका चैप्टर चल रहा है आज, बल्कि आज न्यू स्टार्ट होने जा रहा है गाइस। कौन सा है? पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन, यानी कि sexual reproduction in flowering plant. ठीक है, लेक्चर नंबर है 1। आज ही हम ये चैप्टर स्टार्ट करेंगे। इससे पहले गाइस जो आपका चैप्टर हुआ था वो था जीवों में जनन वाला, जहां पर हमने क्या क्या जाना था कि भाई आखिर जनन क्या होता है, कितने प्रकार का होता है, एंड साथ ही साथ हमने लैंगिक जनन के बारे में भी देखा, अलैंगिक जनन के बारे में भी देखा। सिर्फ हमने उसमें इंट्रोडक्शन लिया था कि भाई होता क्या है, जितना उस चैप्टर में था। अब जो आपका न्यू चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, जैसे कि आप देख रहे हो कि चैप्टर के नेम ही क्या है, पुष्पी पादप, यानी कि हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं जो फूलों वाले पौधे होते हैं। अब लिखा हुआ है साथ में लैंगिक जनन, तो मैंने आपको ये भी बताया था कि लैंगिक जनन जो होता है यहाँ पे किसकी दो युग्मकों की आवश्यकता होती है, जिसमें से एक नर युग्मक होता है, एक मादा युग्मक। तो जो फूलों वाले पौधे होते हैं उसमें नर भाग भी होता है, वहां पे मादा भाग भी होता है। क्लियर? तो शुरू करें, चलो जल्दी से शुरू करते हैं, देर नहीं करेंगे बिल्कुल भी। एंड अपना टाइम टेबल देख लीजिए एक बार। तो आपकी जो क्लासेस चलती है class 12 Monday, Wednesday and Friday को चलती हैं शाम को 6 बजे। क्लास को मिस बिल्कुल नहीं करना है। एंड अगर कोई लेक्चर आपको वापस देखना है तो आप बिल्कुल देख सकते हो, सारे लेक्चर पड़े हुए हैं कि टॉपिक वाइज। ठीक, आ जाओ सबसे पहले तो चैप्टर है पुष्पी पादों में लैंगिक जनन, जिसमें आज हम पढ़ेंगे किसके बारे में, पुष्प के बारे में। ठीक, सबसे पहले ये चीज कि आप ये तो पढ़ रहे हो कि भाई पुष्पी पादों में लैंगिक जनन कैसे हो रहा है, क्या आपको ये पता है कि पुष्प क्या होता है? किसी को आइडिया क्या होता है? बताओ, पता है क्या होता है? जल्दी से बताइए क्या होता है पुष्प। अगर मैं आपसे पूछूं आप इसको कैसे डिफाइन करोगे, डेफिनेशन क्या दोगे इसकी? बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। हाँ जी बताओ क्या होता है डेफिनेशन अगर मैं आपसे पूछूं। चलिए देखो बताती हूँ बेटा, एक जो पौधा होता है, है ना, सबसे पहली चीज जो पौधा होता है उस पौधे के ना दो भाग होते हैं। एक होता है कायिक भाग, ये चीज मैंने आपको बता भी रखी है, जिन्होंने लेक्चर देखा है शायद उनको पता भी है, जिन्होंने नहीं देखा उनको नहीं पता होगा। एक होता है आपका लैंगिक भाग, ठीक है, क्लियर है? हाँ जी, कायिक भाग हो गया, एक हो गया आपका लैंगिक भाग।
इतनी चीज क्लियर? कायिक भाग कौन सा होता है? बात यहां पर है कि कायिक भाग जो है ये कौन सा भाग है? तो एक पौधा जब आप देखते हो, ध्यान से देखिए, ठीक, वृद्धि वाला भाग, एक छोटा सा पौधा होता है, धीरे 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 बड़ा हुआ, वृद्धि हुई हुई। अब ध्यान से सुनो, यहाँ पर जैसे पत्ती है, तना ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, जड़ जमीन में नीचे की तरफ बढ़ रही है। ये जो फूल है आपका, ये जो फूल है, ठीक है, हम्म, ये क्या है? लैंगिक भाग। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर इसका नर भाग भी है, यहीं पे इसका मादा भाग भी है। तो फूल क्या होता है? अब इसको अगर हम परिभाषा दें इसकी, पुष्प की, ठीक है बच्चा, देखो फूल हम नॉर्मल अपना जैसे हम बातें करते हैं तो हम बोलते हैं फूल, ठीक है, लेकिन अगर हम एग्जाम में लिखेंगे या फिर हमें साइंस की लैंग्वेज में बोलना है, विज्ञान की भाषा में, तो हम इसको बोलते हैं पुष्प, ठीक है। तो एग्जाम में आप पुष्प ही लिख कर आइए, अगर आपको फूल लिखना ही है तो आप ब्रैकेट में करके लिख सकते हो। तो पुष्प क्या होता है? तो पुष्प होता है प्रोहो का रूपांतरण। क्या बोला मैंने? पुष्प क्या होता है? प्रोहो का रूपांतरण। अब आपके मन में सवाल होगा, मैम ये प्रोहो क्या होता है? किसी को आइडिया क्या होता है प्रोहो क्या होता है? मैंने डेफिनेशन दी, क्या परिभाषा दी बच्चा मैंने, कि पुष्प जो है वो है प्रोहो का रूपांतरण। लेकिन प्रोहो क्या होता है, बात यहां पर ये आई, बताओ क्या होता है, कुछ आइडिया? चलिए अच्छा, जस्ट अभी ना हमने एक चीज देखी थी कि तना है, जड़ है, पत्ती है, यानी कि अगर आप देखो ध्यान से तो आपको दो तरीके से यहाँ पे चीज दिखाई दी। एक जो पौधा होता है, एक होता है जमीन के ऊपर वाला भाग, ठीक है, एक होता है जमीन के नीचे वाला भाग। प्रोहो को नॉर्मली हम बोलते हैं तना, ठीक है, प्रोहो को नॉर्मली हम क्या बोलते हैं बेटा, तना बोलते हैं। तो प्रोहो का रूपांतरण यानी कि जमीन के ऊपर वाला जो भाग है बेटा वो हमारा प्रोहो कहलाया जाता है। और फूल कहाँ उगता है? जमीन के ऊपर ही उगता है। क्लियर? तो ये है इसकी डेफिनेशन। अब बात है कि ठीक है मैम, हमें डेफिनेशन पता लग गई, अब क्या फूल में सिर्फ एक भाग होता है? क्या सिर्फ जो चीज दिखता है कि भाई ये फूल है? नहीं, उसमें बहुत अलग-अलग उसके भाग होते हैं। तो कौन-कौन से भाग होते हैं उन सबको हम लोग जानेंगे। क्लियर? तो जो पुष्प होता है बच्चा, तो नेक्स्ट हेडिंग आप लोग डालेंगे पुष्प के भाग। ठीक है, हमने पुष्प तो जान लिया क्या है, एक बार रिवाइज कर लें जो अभी तक पढ़ा है। चलो एक बार रिवाइज कर लेते हैं ताकि चीजें याद रहें।
हमने स्टार्ट किया था चैप्टर पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। सबसे पहले लैंगिक जनन बहुत अच्छे से पता है हमें, इससे पहले वाले चैप्टर में हम पढ़कर आए हैं। लैंगिक जनन वो जनन है जहां पे दो युग्मकों की आवश्यकता होती है, जिसमें से एक नर होता है, एक मादा होता है। पुष्पी पादप यानी कि बेटा जो फूलों वाले जो पौधे होते हैं उनमें क्या होता है, लैंगिक जनन होता है। क्यों? क्योंकि वहां पे नर भाग भी होता है, मादा भी होता है। अब बात आई पुष्प, तो भाई पुष्प जो होता है क्या होता है, जो एक पौधा होता है उसका लैंगिक भाग होता है, ठीक है। और होता क्या है, अगर हम इसकी परिभाषा दें तो भाई वो होता है किसका, प्रोहो का रूपांतरण। और प्रोहो क्या होता है, जमीन के ऊपर वाला भाग। क्लियर? अब भाग कौन कौन से होते हैं, तो बेटा सबसे पहले देखो उसके चार भाग होते हैं main, number one, two, three and four. सबसे पहले आ जाता है बाह्य दल, इसको बाह्य दलपुंज भी आप कह सकते हैं। एक होता है दलपुंज, इसको बिल्कुल आम भाषा में हम बोलते हैं पंखुड़ी। ओके, तीसरे नंबर पर क्या आ जाता है भाई आपका, हाँ जी, तीसरे नंबर पे क्या आता है, तीसरे नंबर पर यहां पर आपका आ जाता है पुमंग, एंड चौथे नंबर पर आपका आता है जायांग। क्लियर? इतनी चीज क्लियर है? चलिए, ये चारों भागों को शुरू करने से पहले अब एक सिंपल सी चीज, मैं आपसे सिंपल एक चीज पूछ रही हूँ। अच्छा, जब सबसे पहले आप कहीं भी बैठते हो, जैसे भाई हम क्या बोलते हैं कि हमें जैसे जमीन पे बैठना है तो हम बोलते हैं कि भाई आसन ग्रहण कर लो। बहुत ऐसी लैंग्वेज यूज कर जाती है पुराने जमाने में, स्पेशली ऐसे वर्ड यूज किए जाते थे। अब तो हम सीधा बोलते हैं कि अरे बैठ जाओ, है ना। यानी कि इंसान जब बैठता है किसी ना किसी चीज पर बैठता है, सिंपल चेयर है, सोफा है, बैठ जमीन बैठना है तो आसन बिछा के बैठ जाओ। वो आसन वर्ड सभी ने सुना होगा, आसन कि आसन ग्रहण कीजिए, सभी ने सुना है टीवी सीरियल्स में या फिर डेली लाइफ में सुना होगा कभी ना कभी। पंडित जी घर पर जब हवन करने आते हैं तभी सुना होगा कि आसन ग्रहण कीजिए। वो जो आसन वर्ड है क्या होता है भाई, उसके ऊपर बैठा जाता है। आसन मतलब कोई चीज है, आप उसके ऊपर बैठे हो। तो फूल जो है, ये फूल के जो चारों भाग आप देख रहे हो, ठीक है, ये चारों भाग भी फूल में कहां पर होते हैं, किसके ऊपर होते हैं, ये बात आई। तो ध्यान से देखिए, फूल के नीचे जो मैं संरचना बना रही हूं, आप सबने ये स्ट्रक्चर देखी होगी, देखी है सबने? हाँ जी, सबने देखी है ये वाली, ये वाली फूली हुई संरचना देख रहे हैं आप जो मैंने अभी बनाई है, जिसको मैं वापस इसको थोड़ा आपको दिखा देती हूँ, ध्यान से देखो ये वाली संरचना, ठीक है। तो आप सभी ने देखा होगा फूल के एक नीचे ना मोटा फूला हुआ सा हिस्सा होता है। आप देखते हो कि सारे फूल जो होते हैं, फूल के जितने ही भाग होते हैं, पूरा फूल हमारा उसके ऊपर होता है लगभग।
ये जो फूला हुआ भाग है इसको हम बोलते हैं पुष्पासन, ठीक है। तो जो मैं आसन वर्ड बोल रही थी ना, आसन का मतलब क्या होता है कि भाई बैठो उसके ऊपर, उसके आप उसके ऊपर बैठते हो जाके। तो ये जो पुष्पासन यानी कि पुष्प के सारे भाग इसी के ऊपर होते हैं, और ये क्या है हमारा पुष्पासन, ठीक है। अब चारों भाग कहाँ कहाँ होते हैं, एक एक को मैं बनाकर बताऊंगी खुद से एंड आपको ध्यान से देखना है। सबसे पहले अगर मैं बात कर रही हूँ बाह्य दल की, बाह्य दल फूल सभी ने देखा है। फूल के नीचे इस तरीके से यहां से, इसको हरे रंग से ही बना लेते हैं, ठीक है, ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। ध्यान से देखो, इस तरीके से हरी सी संरचना निकली होती है, ये दिख रही है ध्यान से देखा है फूल में सबने कुछ इस तरीके की संरचना निकली होती है हरी सी, फूल में पुष्पासन से थोड़ा ऊपर की तरफ देखिए, ये इस तरीके से हरे रंग की संरचना। अब एक बार इस डायग्राम में देखो, ये वाली संरचना दिखी है बेटा, ये वाली बिल्कुल सबसे बाहर की तरफ जो है, ये क्या है हमारा, ये होता है बाह्य दल। तो इस पे लिख ले क्या है, बाह्य दल, ठीक। अब पंखुड़ी तो भाई सभी को पता होगा, बिल्कुल आम भाषा में इसको हम बोलते हैं भाई, आपने देखा होगा, देखा होगा सभी में गेंद है तो पीले रंग की है, गुलाब है तो हल्के गुलाबी रंग की होती है, है ना, देखा है सबने। तो पंखुड़ी जिसको हम क्या बोलते हैं, दलपुंज, और आम भाषा में यानी कि बिल्कुल सामान्य भाषा में हम उसको कह देते हैं क्या, हम उसको कहते हैं पंखुड़ी, ठीक है। तो दलपुंज या पंखुड़ी यहाँ पे बना ले एक, चलिए। तो इस तरीके से पूरे पुष्प में आपने देखा होगा फैली होती है, है ना, देखा है सभी ने, ये देखो ध्यान से, ये फैली, क्लियर। तो ये जो संरचना मैंने बनाई है ये क्या है, इसको हम बोलते हैं पंखुड़ी। तो लिख लो इसको यहाँ पे, दोनों नाम लिख लीजिएगा ताकि आपको याद रहे, और पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो प्लीज जो चीज नहीं पता होती उसको नोट डाउन किया करो ताकि चीजें आपको याद रहे, है ना। अब हम ना यहाँ पे रोकेंगे इसको, क्यों रोकेंगे, पहले एक चीज जाननी है। तो बेटा यहाँ पे आप एक ना स्टार करके पॉइंट लिख लेना। क्या पॉइंट लिखना है कि दलपुंज और बाह्य दलपुंज है, यानी कि जो बाह्य दल है ये पुष्प में किसके रूप में, सहायक अंग के रूप में काम करते हैं। किसके रूप में, सहायक अंग के रूप में कार्य करते हैं, ठीक है। ये चीज याद रखनी है। कौन कौन, सिर्फ आपका बाह्य दल और दलपुंज। अब बात आई हमारी मुख्य भाग पर जो कि है पुमंग और जयांग। सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगी आपका किससे, पुमंग से स्टार्ट करती हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख लो नंबर थ्री पुमंग, क्योंकि दो हम पढ़ चुके हैं।
चलो बात आई किसकी, पुमंग की। अब ये किससे मिलकर बना होता है? अच्छा यहाँ पे ना बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि मैम पुमंग क्या होता है, मैम पुंकेसर क्या होता है। तो ध्यान से सुनना, पुमंग जो है ये किसका, आपका फूल का कौन सा भाग है? नर जननांग, ठीक है, यानी कि नर भाग आप कह सकते हो, जो कि किससे मिलकर बना होता है, ये मिलकर बना होता है बेटा पुंकेसर से। अब पुंकेसर क्या होता है, क्योंकि बेटा पुंकेसर जो होता है ये खुद दो भागों से मिलकर बना होता है। एक होता है आपका परागकोश, ठीक है, एक होता है पुतंतु। क्लियर? अब एक बार इसका भी डायग्राम बना ले ताकि चीजें क्लियर हो। चलिए तो भाई फूल वाला पढ़ रहे हैं भाई, फूल फूल पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। भाई लैंगिक जनन पढ़ रहे हैं तो नर और मादा भाग तो पता होने चाहिए कहाँ पे है कहाँ पे नहीं है। तो इधर ना आपका जो फूल होता है बेटा उसमें कुछ इस तरीके से संरचना निकली होती है। ध्यान से देखो जो येलो वाला मैं बना रही हूँ इस तरीके से, और कोई एक संरचना नहीं होती है। ये जो आप संरचना देख रहे हो, एक बार फूल में देखो, मैंने अभी फूल में बनाई है, अभी मैं इसको अलग से बनाकर भी बताऊंगी आपको कि दिखा, ये जो ये वाला मैंने पार्ट बनाया है। अब एक बार इसमें देख लो ध्यान से, इस वाले डायग्राम में ये देख रहे हो अंदर पूरे ग्रीन कलर के जो फैले हुए हैं, दिख रहे हैं ये अंदर इस तरीके से लंबे लंबे तंतु जैसी संरचना। देखिए अब इसको अलग से बनाते हैं एक बार, ठीक है। ये संरचना थी कुछ इस तरीके से, ठीक है, क्लियर? ध्यान से देखो, बिल्कुल कोई जल्दबाजी नहीं है भागने की, बिल्कुल ध्यान से देखो। ये संरचना थी जिसको मैंने अलग से बनाकर भी दिखा दिया, फूल में भी और अलग से भी। हम्म, ये क्या होता है? ये होता है हमारा पुंकेसर। मैंने बोला पुंकेसर तो दो संरचनाओं से मिलकर बना है, परागकोश और पुतंतु। तो परागकोश कौन सा है और पुतंतु कौन सा होता है? याद रखिएगा पुतंतु को हम तंतु भी कह देते हैं, यानी कि फिलामेंट। ओके, ये वाला जो भाग है ऊपर वाला जो आप देख रहे हो, ये वाली संरचना जो है, इसको हम बोलते हैं परागकोश। ठीक है, इतनी चीज क्लियर। अब ये जो लंबा वाला भाग है, ये वाला, ठीक, ये हमारा होता है बेटा पुतंतु। क्लियर? क्लियर है? जल्दी से यस और नो। तो पुमंग क्या है? नर जननांग। किससे मिलकर बना है पुमंग? पुंकेसर से। और पुंकेसर खुद कितने बेटा? दो भागों से मिलकर बना है, इस परागकोश और पुतंतु। तो बहुत सारे ऐसे पुंकेसर जो है आपस में मिलेंगे और किसको बना देंगे? पुमंग को बना देंगे। चीज क्लियर? इतनी क्लियर? अब इस परागकोश जो है बेटा, ये वाला जो परागकोश है, ठीक, ये जो परागकोश है, इस परागकोश में क्या बनते हैं? पराग कण बनते हैं। क्लियर? परागण में और पराग कण में दोनों में डिफरेंस होता है, याद रखिएगा। अभी हम तो सिर्फ बेसिक क्लियर कर रहे हैं, परागण आगे आएगा जो कि एक प्रकार की क्रिया होती है, ये पराग कण है। क्लियर? तो पराग कण जो होते हैं, ज्यादातर सब बच्चों को लगता है कि ये नर युग्मक होता है, बल्कि ये नर युग्मक नहीं होता है, ये नर युग्मकोद्भिद होता है। तो लिख लो इसको, ठीक। तो क्या होता है? हाँ जी, एक बार रिवाइज करें। पुमंग किससे मिलकर बना होता है? पुंकेसर से। पुंकेसर खुद दो भागों से मिलकर बना है, परागकोश और पुतंतु से। और परागकोश जो होता है बेटा, यहीं पे बनते हैं परागकण, जो कि क्या होता है? नर युग्मकोद्भिद होता है। अब आप बोलोगे मैम नर युग्मकोद्भिद कौन होता है? जो नर युग्मक को बना रहा है। लिख लो उसको ब्रैकेट में, ठीक है, चीज क्लियर, एक एक पॉइंट लिख दिया। यहाँ पे आपका हो जाता है पुमंग वाला पार्ट क्लियर। अब बात किसकी आई? मादा वाले भाग की। तो नंबर फोर्थ आप डालें जयांग। जयांग क्या है बेटा? ठीक है, मादा जननांग। ठीक, अब ये भी किससे मिलकर, जैसे भाई हमारा पुमंग जो था किससे मिलकर बना था? पुंकेसर से। जायांग मिलकर बना होता है बेटा किससे? स्त्री केसर से। और स्त्री केसर खुद तीन भागों से मिलकर बना होता है। नंबर वन होता है आपका वर्तिकाग्र, सेकंड नंबर आपका होता है वर्तिका, एंड तीसरे नंबर पर बेटा आ जाता है अंडाशय। ठीक, अब एक बार डायग्राम बनाएंगे इसका भी। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से संरचना जाती है, है ना, ध्यान से देखो। ये वाली संरचना दिख रही है आप लोगों को बेटा, ये वाली इस तरीके से जो जा रही है यहाँ पे, ये वाली, ये इस वाली संरचना की अब हम बात कर रहे हैं। इसको अगर हम अलग से बनाएं, चलो, ये इस तरीके से संरचना होती है कुछ, ठीक। ये सबसे ऊपर वाला जो भाग होता है, जिस जगह पर परागकण आता है, ये वाला जो भाग है बिल्कुल सबसे ऊपर वाला भाग, इसको हम बोलते हैं वर्तिकाग्र। ध्यान से देखना, इस डायग्राम को साथ साथ बनाते चलें अपनी कॉपी में ताकि चीजें ना क्लियर हो जाए हाथ के हाथ। अब ये वाला जो भाग है यहां से लेके यहां तक का, यानी मध्य वाला भाग, बीच वाला भाग, ये क्या होता है भाई? ये हमारा होता है वर्तिका।
क्लियर? अब ये वाला भाग देख रहे हो आप, ये जो फूला हुआ भाग दिख रहा है, ये वाला बेटा फूला हुआ भाग जो है, ये वाला जिसको मैंने थोड़ा डार्क करके दिखा रही हूँ आपको, ये वाला भाग बस, ये वाला हमारा कहलाया जाता है अंडाशय। क्लियर? उसी के अंदर एक और भाग आपको दिख रहा है, ये वाला जिसको मैं आप ड्रॉ कर रही हूँ, ये होता है हमारा बीजांड यानी कि ओव्यूल। क्लियर? और इसके अंदर होता है बेटा मादा युग्मक। क्लियर? यानी कि अंडकोशिका। तो ये हमारा, ये तीनों मिलकर, हाँ जी, ये तीनों मिलकर क्या कहलाए जाते हैं बेटा? ये तीनों मिलकर बनाते किसको? स्त्री केसर को। और स्त्री केसर से मिलकर कौन बनता है? हमारा जायांग बनता है। सिंपल। तो आज का हमारा जो टॉपिक था वो था बेटा पुष्प तथा पुष्प के भाग। ठीक है, पुष्प आपने जाना क्या होता है, पुष्प के भाग पता लगे कौन से भाग होते हैं, चार। क्लियर? बाह्य दल, दलपुंज, पुमंग और जायांग, कौन सा नर जननांग है, कौन सा मादा जननांग है, ये सब चीजें क्लियर हुई। तो आज हमें जाना था सिर्फ फूल के बारे में, आखिर फूल होता क्या है, है ना। अभी आज इसका लेक्चर नंबर 1 है, आपका शुरुआत हुई है इस चैप्टर की। बेसिक सबसे पहले यही आता है जब हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं कि पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन में कि फूल क्या है, जहां पर हम पढ़ने वाले लैंगिक जनन, क्या हमें यही क्लियर है फूल क्या है? आगे का तब क्लियर होगा जब फूल क्लियर होगा, वही तो पढ़ने वाले हो, है ना। तो ये सारी चीजें आपकी यहाँ पे हो जाती हैं क्लियर। नेक्स्ट क्लास में हम इस चैप्टर को बढ़ाएंगे आगे, टॉपिक को बढ़ाएंगे आगे। क्लियर? जितना आज हमने करा ये आपकी कॉपी में, आपके नोट्स में, जहाँ पे भी आप नोट्स बना रहे हो वहाँ पे इसको नोट डाउन करना, न्यू चैप्टर नेम डाल के, अपनी हेडिंग डालकर हमने क्या पढ़ा है। ठीक, क्लियर है बिल्कुल? चलो तो आज हम यहीं तक रुक रहे हैं। आई होप आपको क्लियर हुआ अच्छे से। नेक्स्ट लेक्चर जब होगा आपका ये चैप्टर आगे बढ़ेगा, मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए bye bye and take care. अच्छे से पढ़ते रहिए। अगर कोई भी क्वेश्चन है प्लीज़ क्लास के बाद यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आपको बिल्कुल आंसर मिलेगा। मिलते हैं जल्दी, तब तक बाय बाय, टेक केयर।